मैं धारक को इतने रुपए अदा करने का वचन देता हूँ। अक्सर आपने करेंसी नोट्स पर इस लाइन को देखा होगा जहाँ पर आरबीआई गवर्नर का सिग्नेचर होता है। क्या कभी आपने सोचा है कि इसका क्या मतलब होता है, वो कैसे ये वचन, ये कैसे ये प्रॉमिस यहाँ पर कर रहे हैं कि आपको इतने रुपए वो देंगे, राइट? आपने अक्सर ये भी सुना होगा कि आरबीआई जो है वो हमारी सरकार को जो आरबीआई के पास सरप्लस पैसा होता है वो दे देती है। तो अगेन यहाँ पर भी एक सवाल आता है कि कैसे, कैसे जो सरप्लस होता है आरबीआई के पास, सबसे पहले तो वो आरबीआई के पास कैसे आता है और वो सरकार को कैसे देती है, राइट? और उसके साथ साथ आज का सबसे इंपॉर्टेंट सवाल कि आरबीआई जो सरप्लस देता है उसके लिए आरबीआई के खुद के पास वो सरप्लस कहाँ से आता है, यानी आरबीआई एक्चुअली कमाता कैसे है। इन सभी सवालों के जवाब आपको आज के सेशन में मिलने वाले हैं। हेलो एवरीवन, माइसेल्फ पिंकी और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं Adda247 पर। चलिए आज का सेशन हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको ये जान लेना होगा, आरबीआई के बारे में कुछ चीजें जान लेनी होगी, जहाँ पर हमें पता है कि 1934 में ब्रिटिशर्स के टाइम पर इसको बनाने के लिए एक एक्ट पास किया गया था और फाइनली 1935 में जो है इसका एस्टैब्लिशमेंट आरबीआई का हुआ। उसके बाद 1948 में इसका नेशनलाइजेशन हुआ, राष्ट्रीयकरण हुआ, ये हम सबको पता है। और फाइनली 1900 या फिर आप बोल सकते हैं 1949 में ये एक सरकारी संस्था बेसिकली बन गई। ये था थोड़ा सा आरबीआई के बारे में कुछ चीजें। उसके बाद आपको, आपका शायद ये सवाल आता है, हम सबको पता है आरबीआई जो है वो करेंसी नोट्स इशू करता है। ये जो है पावर जो है आरबीआई को करेंसी नोट इशू करने की कहां पर लिखी हुई है? reserve bank of india 1934 के एक्ट में, एंड that to कौन से, कहां पर, सेक्शन 22 क्लॉज 1 में 1934 के एक्ट में ये लिखी गई है कि आरबीआई के पास ये अथॉरिटी है कि वो जो है पैसे इशू, करेंसी छाप सकता है और बेसिकली इशू कर सकता है। लास्ट में मैं आपको कुछ एक बहुत इंटरेस्टिंग पॉइंट और बहुत ही एक फैक्ट, इंटरेस्टिंग फैक्ट बताने वाली हूं, बट वो टुवर्ड्स the end मैं आपको बताऊंगी। अभी के लिए हम यहां पर कुछ और चीजें जान लेते हैं। तो क्योंकि मैं प्रिंटिंग पैसों को प्रिंट करने की, उनकी इशू करने की बात कर रही हूं, तो हमें यह भी पता होना चाहिए कि हमारे देश में कहां कहां पर प्रिंट होते हैं। मैं, मैं यहां पर करेंसी नोट्स प्रिंटिंग की बात कर रही हूं, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हो बैल, वेस्ट बंगाल में, वेस्ट बंगाल में आप यहां पर देख सकते हो सालबोनी करके जगह है, नासिक में ये प्रिंट होते हैं, महाराष्ट्र में, उसके बाद मैसूर कर्नाटका में, राइट, और उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह है देवास करके मध्य प्रदेश में। ये कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं जहां पर प्रिंटिंग प्रेस है हमारी करेंसी नोट्स के लिए। इनमें से कुछ प्रिंटिंग प्रेसेस को हमारी सरकार संभालती है और कुछ को हमारा सेंट्रल बैंक यानी कि आरबीआई संभालता है। अक्सर आपने न्यूज में ये देखा होगा कि आरबीआई जो है वो अपना सरप्लस, मतलब उसके पास जो पैसा बच गया है, जो पैसा एक्स्ट्रा है, वो सरकार को दे रहा है, या फिर सरकार बोलती है कि आप जो है हमें अपना ये एक्स्ट्रा पैसा दे दीजिए। तो ये आप देख सकते हो जो ये इंक्रीजिंग ट्रेंड है 2010 से अगर आप कंपेयर करो तो ये ट्रेंड जो है वो बढ़ बढ़ ही रहा है। मतलब आरबीआई जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा, ज़्यादा से ज़्यादा अपना सरप्लस जो है वो सरकार को ट्रांसफ़र कर रहा है। उससे पहले हम ये जानें, जिससे पहले हम ये जानें कि किस तरीके से आरबीआई जो है वो बेसिकली अपना सरप्लस ट्रांसफ़र करता है, उससे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि आरबीआई की जो पूरी balance sheet है उसके पास उसमें सरप्लस का मतलब क्या है। देखिए, दो साइड्स होते हैं किसी भी balance sheet के, एक होता है लाइबिलिटी साइड, एक होता है एसेट साइड। लाइबिलिटी मतलब जो आरबीआई को पैसे चुकाने होते हैं उसको हम कहते हैं लाइबिलिटी। एसेट होता है जहां से आरबीआई कमा रहा है। तो मान लो अगर एसेट और लाइबिलिटी इन दोनों को हम सब्ट्रैक्ट करते हैं, माइनस करते हैं, और जो भी रिजल्ट आता है, अगर पॉजिटिव में रिजल्ट आ रहा है मतलब आरबीआई के पास पैसा जो है वो सरप्लस में है और अब वो इस सरप्लस का कुछ परसेंटेज, कुछ कुछ हिस्सा किसको दे सकता है, सरकार को दे सकता है। ये कौन डिसाइड करता है, यहां पर ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं। ये सवाल मैं शुरू से यहां पर आपको कहने लग रही हूं कि आरबीआई जो है ये सरप्लस देता है सरकार को, पर यहां पर सबसे बड़ा मुद्दा आता है कि ये सरप्लस तो दे देगा सरकार को, पर आरबीआई के आरबीआई एक्चुअली में कमाता कैसे है। मैंने आपको balance sheet दिखाई पर उसमें हमने टेक्निकलिटीज नहीं देखी। अब नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको कुछ टेक्निकल चीजें बताने वाली हूँ, एग्जैक्टली वो बताने वाली हूँ जिससे आरबीआई जो है वो कमाता है। तो ध्यान से यहां पर देखिएगा, सबसे पहला है गोल्ड। देखिए आरबीआई जो है सोने को खरीदता है और मान लो सोना जो है, एक मैं एग्जाम्पल लेती हूँ, सोना जो है आरबीआई ने सौ रुपए में खरीदा, कुछ कुछ तोला सोना खरीदा और उस सौ रुपए की जो है कीमत अब बढ़ गई है, मान लो दो सौ रुपए हो गई है, तो जो बचा, तो जो दो सौ रुपए में वो जो है बेच देगा। सो बेसिकली जो मुनाफा होगा वो आरबीआई का होगा। तो सोने की खरीद और बिक्री से आरबीआई कमाता है। दूसरा है कहां से कमाता है, डिपॉजिट विद फॉरेन बैंक्स। आपको पता है आरबीआई का कुछ पैसा बाहर के सेंट्रल बैंक, बाहर के देशों के जितने भी सेंट्रल बैंक है, जैसे हमारे यहां पर आरबीआई है, बाहर के देशों में भी सेंट्रल बैंक्स है, जैसे बैंक ऑफ इंग्लैंड हो गया, सब देशों के अलग अलग सेंट्रल बैंक्स हैं, वहां पर आरबीआई पैसा जमा करके रखता है। ना ही सिर्फ सेंट्रल बैंक में, आईएमएफ हो गया आपका, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड हो गया, वर्ल्ड बैंक हो गया, यहां पर भी आरबीआई का पैसा जमा होता है और यहां से ये बाहर जो पैसा निवेश वो कर, या निवेश नहीं जमा जो करके रखता है, वहां से कुछ ब्याज आता रहता है, इंटरेस्ट आता रहता है, वहां से भी आरबीआई कमाता है। तीसरा है interest on its bond holding. Bond holdings जो होते हैं, मैं आपको बताती हूं, बैंक जो है आपको पता है लोन लेते हैं आरबीआई से, राइट। बैंक अब लोन लेते हैं तो क्या देते हैं, कुछ गिरवी भी रखेंगे आरबीआई के पास, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज गिरवी रखते हैं और लोन लेते हैं। उस लोन पे जो आरबीआई इंटरेस्ट चार्ज करता है उससे भी आरबीआई कमाता है। ये आपको पता होगा, हमने रेपो रेट में ये पढ़ा था, इसको रेपो रेट कहते हैं कि जी आप गवर्नमेंट सिक्योरिटीज अपनी गिरवी रख दो, बैंक जो है वो गिरवी रख देते हैं और आरबीआई उसके बदले लोन दे देता है और उस लोन पे जो इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है उसको हम रेपो रेट कहते हैं और उसी इंटरेस्ट रेट से जो है आरबीआई कमाता है। ठीक है जी, अभी रेपो रेट काफी न्यूज में है तो हमारे लिए रेपो रेट का मतलब समझना भी बेहद जरूरी हो जाता है। नेक्स्ट है ओपन मार्केट ऑपरेशन, जहां पर ओपन मार्केट में गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को खरीदना और बेचना आरबीआई करता है, जिसके थ्रू भी आरबीआई जो है कमाता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जहां से आरबीआई मेजरली कमाता है, राइट। चलिए अब बात कर लेते हैं कि ये जो सरप्लस है ये कौन डिसाइड करता है कि कितना सरप्लस दिया जाएगा सरकार को, कितना नहीं दिया जाएगा। देखिए इसके लिए बहुत ही फेमस एक कमिटी आई थी जिसको हम बिमल जलान कमेटी बोलते हैं। आपको ये ध्यान रखना है, आपके किसी भी एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो इस कमेटी ने ये सजेस्ट किया कि देखिए आपके पास जितना भी सरप्लस पैसा है, मतलब एक्स्ट्रा पैसा जो है, मान लो आपने जितना भी अपना खर्चा निकल, देखिए किसी भी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का खर्चा होता है, आरबीआई को अपने जो, जो आरबीआई के साथ काम करते हैं उनको तनख्वाह भी देनी पड़ती होगी, अपना पूरा संभालना भी पड़ता होगा सिस्टम। तो अपना खर्चा निकाल के जितना भी आपका प्रॉफिट है, अपना खर्चा निकाल के जो आपके पास बचा वो आप आरबीआई को दे दो, सॉरी वो आप सरकार को दे दो। अब कितना परसेंट आपको रखना है ये बिमल जलान कमेटी ने बताया कि जी आप जितना भी सरप्लस है उसका 5.5 टू 6.5% आप अपने कंटिजेंसी फंड के एज अ कंटिजेंसी फंड रख लो। कंटिजेंसी का मतलब है कि इमरजेंसी के टाइम पे अगर वो पैसा आपको इस्तेमाल आ जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोविड कोविड जैसी सिचुएशन आ गई थी, कोविड जैसी महामारी अगर आ जाती है तो इतना परसेंट आप पैसा अपने पास रखो अपने सरप्लस का, राइट। अगर कोई इमरजेंसी आ जाती है तो आप इससे पैसा यूज कर लीजिएगा और बाकी ये इमरजेंसी वाला निकाल के जितना भी आपके पास पैसा बचा वो आप सरकार को दे दीजिए, राइट। ये किसने तय किया? बिमल जमाल, बिमल जलान कमेटी ने, राइट। ये कमेटी यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाती है, याद रखिएगा। ओके, अब यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स का एक बहुत बहुत फेमस क्वेश्चन रहता है कि मैम इतना कुछ झमेला आरबीआई करता ही क्यों है कि you know अगर मंदी आ रही है तो uh, कुछ कुछ you know policies के थ्रू चीज़ों को ठीक करने की कोशिश कर रहा है, वो सीधा प्रिंट क्यों नहीं कर देता पैसे और बांट क्यों नहीं देखा देता। देखिए हम ऐसा नहीं कर सकते। अगर हमने ऐसा करना शुरू किया तो हमारे देश में भी वेनेजुएला जैसी जैसी कंडीशंस आ जाएंगी। आपको पता है वेनेजुएला में महंगाई जो है एकदम आसमान छू चुकी है। हालांकि उन्होंने बहुत सारी चीज़ें करी हैं कंट्रोल करने के लिए, but as you can see बहुत ज़्यादा वहां पर महंगाई बढ़ गई है। ये इसलिए हुआ है क्योंकि वहां की पॉलिसीज अच्छी नहीं थी, वहां पर भी पैसा ऐसे छाप के लोगों को दे, दे दिया गया जिससे जो है महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई। लोगों की जितना हम लोगों के पास पैसा छाप के बांट देते हैं, लोगों की जो परचेजिंग पावर है, मतलब खरीदने की क्षमता है, वो बढ़ जाती है। अब वो पांच रुपए का सामान बेशक दस रुपए में बिक रहा हो वो खरीद लेंगे क्योंकि जेब में पैसा ज्यादा है, राइट। तो हम इसी और इससे क्या होगा, डायरेक्टली महंगाई बढ़ेगी, इन्फ्लेशन बढ़ेगी। इसीलिए printing money is never a good option. Like ऐसे ही आप जितना भी अनलिमिटेड पैसा छाप के नहीं बांट सकते हो, राइट। अब बात कर लेते हैं एक सबसे इंपॉर्टेंट सवाल की कि कितना जो है पैसा जो है आरबीआई लोन में दे सकता है। देखिए जितना भी आरबीआई के पास गोल्ड होता है और जितना भी आरबीआई के पास फॉरेक्स रिजर्व प्रेजेंट है अभी, इन दोनों को मिला के जितना भी पैसा आरबीआई के पास है उतना ही आरबीआई आगे लोन दे सकता है, ठीक है। इससे ज्यादा रकम आरबीआई जो है वो लोन में नहीं दे सकता, वरना अगेन फिर महंगाई जो है वो बढ़ जाएगी, ठीक है जी। चलिए, तो ये कुछ चीजें हैं। अब देखिए आरबीआई का सिर्फ एक ही काम नहीं होता है कि आपको पैसे कमाने हैं और ये सब चीजें करनी है। आरबीआई का एक और बहुत इंपॉर्टेंट काम होता है जो कि जो कि क्या है कि जो कि क्या है कि हमें इकोनॉमी में प्राइस को स्टेबलाइज करके रखना है, प्राइस स्टेबिलिटी रखनी है, ठीक है। डिमांड एंड सप्लाई का जो कर्व है उसमें इंस्टेबिलिटी नहीं आनी चाहिए, राइट। प्राइस किसी भी चीज का ना तो बहुत ज्यादा होना चाहिए ना बहुत ज्यादा मंदी आनी चाहिए किसी भी चीज के प्राइस में। और इस चीज को मेक श्योर करने के लिए आरबीआई जो है अपनी एक नीति इस्तेमाल करता है जिसको हम मॉनेटरी पॉलिसी कहते हैं, जिसके बहुत सारे टूल्स होते हैं, राइट, बहुत सारे टूल्स होते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट टूल्स मैं यहां पर आपको बता देती हूं। सबसे पहला है सीआरआर, कैश रिजर्व रेशियो, जहां पर आरबीआई क्या कहता है बैंक्स को कि आप जी अपना जो टोटल आपका एनडीटीएल है, टोटल जो आपका डिपॉजिट है, उसका कुछ सर्टेन अमाउंट आप हमारे पास डिपॉजिट करके रख दीजिए, राइट। दूसरा टूल है स्टैट्यूटरी लिक्विड रेशियो, जहां पर आरबीआई क्या कहता है बैंकों को कि आप अपनी खुद की तिजोरी में, यानी बैंक अपनी खुद की ही तिजोरी में 18% अपने टोटल डिपॉजिट का रखता है, ताकि अगर किसी भी तरीके की कोई इमरजेंसी आती है तो बेसिकली यहां से यहां से वो मेंटेन हो जाए। ये सारी चीजें कौन इंस्ट्रक्ट करता है? आरबीआई इंस्ट्रक्ट करता है। क्यों इंस्ट्रक्ट करता है? ताकि मार्केट में प्राइस एक स्टेबल लेवल पे बना रहे, ठीक है। ऐसा ना, ना हो जाए कि बहुत ज्यादा महंगाई हो गई है या फिर इकोनॉमी एकदम डाउन चली गई है, बहुत ज्यादा मंदी आ गई है। उसके अलावा बहुत सारे होते हैं, रेपो रेट होता है, रिवर्स रेपो रेट होता है, ओपन मार्केट ऑपरेशंस, एमएसएफ भी होता है जो इमरजेंसी फंडिंग जिसको हम बोलते हैं। तो ये सारे जो हैं वो टूल्स हैं, इनका मतलब मैं आपको ऑलरेडी समझा चुकी हूँ, राइट। अगर आपको <clears throat> नहीं पता है तो आप मेरे इकोनॉमी वाले लेक्चर जाके देख सकते हैं, जहां पर मैंने रेपो रेट, रेपो रेट हालांकि मैंने आपको अभी भी बताया है, ठीक है, जो लोन आरबीआई देता है बैंकों को, उस लोन पे जो इंटरेस्ट चार्ज करता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के बदले, उसको हम रेपो रेट कहते हैं, राइट। चलिए, तो आज आई आई होप आज का ये जो पूरा सेशन था आपको ये अच्छा लगा होगा, इंटरेस्टिंग लगा होगा, समझ आया होगा कि एग्जैक्टली आरबीआई कैसे कमाता है और आरबीआई का सिर्फ कमाने के अलावा और क्या-क्या फंक्शन होता है। जाते जाते मैं आपसे दो चीजें शेयर यहां पर करना चाहती हूं। अच्छा, वो शेयर करने से पहले मैं आपको बता दूं, हमने यहां पर जितनी भी बात करी है ये सिर्फ और सिर्फ करेंसी नोट्स की बात करी है। 500 का जो भी आप, आप बोलते हो, 2000 का आपका नोट हो गया, 100 रुपए का नोट हो गया, ये होते करेंसी नोट्स। हमने पूरे लेक्चर में करेंसी नोट्स की बात करी, ये आप ध्यान रखें। हमने कॉइन्स की बात नहीं करी है, क्योंकि कॉइन छापने का जो जिम्मेदारी होती है, कॉइन्स बनाने की, मिंटिंग की जो जिम्मेदारी होती है वो आरबीआई की नहीं होती है, वो होती है हमारी भारत सरकार की। और ये लिखा हुआ है कॉइनेज एक्ट 1906 में, जैसा कि आप ये एक्ट का यहां पर कॉपी देख सकते हैं, कॉइनेज एक्ट 1906 में ये लिखा हुआ है कि जो हमारी जो हमारे जो हमारी जो भारत सरकार है उनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो कॉइन्स जो है वो आरबीआई की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होते। यही इंटरेस्टिंग फैक्ट था जो मुझे आपको बताना था। जाते जाते दो चीजें मेरे मैं आपके लिए लेकर आई हूं। सबसे पहले, अगर आपको कोई भी बुक हमारे यहां से Adda247 के एप्लीकेशन से खरीदनी है तो सारी बुक्स पे आपको 22% ऑफ अभी मिल रहा है। और इस डिस्काउंट को अवेल करने के लिए आप सभी Y six seven four S code use कर सकते हैं, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। और एट द एंड मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ, Adda247 रेगुलेटरी बॉडीज पर मेरा ये एक बहुत बड़ा मैं इनिशिएटिव लेकर आई हूँ जिसका नाम है द बिगर पिक्चर, जो कि जहां पर मैं आपको करंट अफेयर्स कवर करवाती हूँ। आपके किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए करंट अफेयर्स यहाँ पर कवर करवाए जाते हैं। रोज सुबह सात से आठ बजे मैं आपसे यहाँ पर लाइव मिलती हूँ। यहाँ पर आपको पीडीएफ्स भी प्रोवाइड करी जाती है, आपका रिविजन भी होता है, आपके टेस्ट भी प्रॉपर मैनर में कंडक्ट करे जाते हैं। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप सभी मुझे, जितने भी लोग मुझे देख रहे हैं, कल सुबह सात बजे आकर मिलिए द बिगर पिक्चर में। आज के लिए इतना ही, कल मैं फिर से कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आऊंगी। Till then stay tuned, thank you so much.